Good morning friends, welcome to my channel. I hope आप सब लोग स्वस्थ होंगे। तो सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो गया है और हमारे काम हो गए हैं शुरू। तो मैंने सोचा कि चलो आज मैं GobhiGajarKaAchar डालती हूँ और आप लोगों को बताती हूँ कि मैं किस तरीके से GobhiGajarKaAchar डालती हूँ। तो मैं 5Kg गोभी लेके आई थी और 2Kg गाजर लेके आई थी। तो बस इसे मैंने गाजरों को पहले वॉश कर लिया था, क्योंकि इसमें जो मिट्टी वगैरह होती है उसे साफ़ कर लिया था। और गोभी को मैं बाद में वॉश करके फिर मैं उबालने के लिए डालूँगी। तो गोभी को मैं मोटे-मोटे पीसेस में काटूँगी। तो बस ये फटाफट काट रही हूँ मैं, और साथ में मैं बातें भी कर रही हूँ बाबू के साथ। तो ये मॉर्निंग का टाइम है, तो मैंने सोचा कि चलो आज सबसे पहले मैं ये काम कर लेती हूँ और फिर और काम तो होते रहेंगे, क्योंकि आज धूप भी अच्छी लगी है, क्योंकि 3-4 दिनों से धूप बिल्कुल भी नहीं लगी हुई थी। तो पहले मैंने धूप को देख लिया, फिर मैंने ये काम स्टार्ट किया था। तो क्या होता है कि अगर गोभी एक दिन भी रह जाए तो उसमें स्मेल सी आने लग जाती है। तो बस यहाँ पे मैं गाजरों को भी ग्रेट कर रही हूँ और इसको मैं छील रही हूँ, मतलब जो हमारा ग्रेटर होता है। और इसको चाकू से भी कर रही थी मैं पहले, पर चाकू से इतना नहीं हो रहा, तो मैंने सोचा कि चलो पिलर से इसको कर लेती हूँ। तो बस ये पील हो चुके हैं और बस सारी गाजरें, और उसके बाद मैं किचन में जाऊँगी। तो मैं सोच रही हूँ जितना जल्दी मेरा काम हो जाए गोभी उतनी अच्छी तरीके से सूख जाएगी, क्योंकि सूखने के लिए हम इसलिए डालते हैं कि इसमें जो मॉइस्चर होता है ना वो सारा सूख जाता है और थोड़ा सा इसमें फिर फंगस वगैरह लगने का डर नहीं होता है। तो मैं गाजरें वॉश करके आ गई थी फिर दोबारा से, और मैं इसको लंबे लंबे तरीके से काट रही थी, जो कि बहुत ही अच्छी लगती है। हम लोग पहले शलजम भी डालते थे इसके अंदर, मगर हमने नहीं डाले हैं क्योंकि ये मना कर रहे थे कि शलजम नहीं डालेंगे हम। तो गो-, गोभी की जो मैंने ज़्यादा ली है और गाजर कम ली है, कि क्योंकि गोभी को सब पसंद करते हैं, गाजरों को तो मुझे तो अच्छी लगती है। तो ये सारा हमारा कट चुका था गोभी गाजर, और मैंने पतीले में पानी गर्म कर लिया था। एक बड़ा पतीला लिया था मैंने, जिसको भिगोना भी बोलते हैं, तो हम लोग तो पतीला बोलते हैं अपने उसमें। तो पानी उबल चुका था और मैं गोभी डाल रही हूँ इसमें। तो गोभी को मैं सिर्फ 2 मिनट के लिए इसमें डालूंगी और फिर मैं निकाल दूंगी। तो पानी में मैंने 2 चम्मच नमक भी डाले हैं, तो जिससे कि क्या होता है अच्छे तरीके से गोभी वॉश भी हो जाती है और फ्लेवर भी थोड़ा सा अच्छा आ जाता है। तो बस इसी तरीके से मैंने बारी-बारी से सारी गोभी को उबाल लिया था और फिर उसको झरने की सहायता से मैंने उसे बाहर निकाल लिया था। तो फ्रेंड आप लोग ज़रूर बताइएगा कि कमेंट बॉक्स में कि आप लोग ने डाला और किस तरीके से आप डालते हो, क्योंकि हमें भी थोड़ा सा चेंजेस होते हैं, हर एक के अपने अपने बनाने का तरीका होता है। तो बस मैं भी आप लोगों को बता रही हूँ कि मैं इस तरीके से बनाती हूँ और ये खाने में एकदम बिल्कुल रेडी हो जाता है। ऐसा नहीं है कि उसका वेट करना पड़ता है, अभी डालो और अभी खाने के लिए स्टार्ट हो जाता है। अगर 2-3 दिन बाद खाओ ना तब तो और भी टेस्टी बनता है, मतलब इसके अंदर पूरा मसाला मिक्स हो जाता है। तो 3 दिन बाद तो ये खाने के लिए हो ही जाता है। तो बस ये सारी गोभी हमारी उबल चुकी थी और देखने में बड़ी अच्छी लगी। और इसके बस ये फ्रेंड्स ध्यान रखना कि इसकी गोभी जो होती है इसके थोड़े मोटे मोटे पीसेस काटना, बिल्कुल बारीक नहीं काटना है। और जो उसमें नीचे थोड़ा सा चूरा रह जाता है उसको मैं इस पानी में रहने दे, देती हूँ। और फिर एंड में मैं डालती हूँ गाजर। तो गाजर को भी मैंने दो या मतलब दो मिनट के लिए ही डाला था। तो अगर हम ज़्यादा इसको उबाल लेंगे तो उसमें वो क्रंची नहीं होता, जो क्रंचीपन होता है ना इसमें खाने में वो मज़ा आता है, जैसे कच्ची कच्ची चीज़ होती है, वरना तो वो सब्जी की तरह बन जाती है बिल्कुल। तो फिर सब्जी और इसमें मतलब डिफरेंस क्या रहा, तो बस यही है, ये हमारा हो चुका है। और इसके बाद मैं जाऊंगी छत के ऊपर, तो वहाँ पे मैं धूप अच्छी लगी थी, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि मैं देख के आई थी, तो धूप बहुत अच्छी लगी थी। तो नीचे मैंने दरी बिछा ली थी, उसके ऊपर बेड शीट बिछा ली थी और फिर मैंने इसे बिखेर दिया था। और साथ में जो चुन्नी रखी है ना उससे मैं ढक दूंगी, क्योंकि यहाँ पे डस्ट वगैरह भी होती है और जो गिलहरी वगैरह होती है वो भी यहाँ पे घूमती रहती है इधर उधर। तो बस ये है मसाले हमारे। तो ये मैंने तेज पत्ता लिया है, लौंग लौंग जो Badhi Illaechi होती है, और Jeera लिया है मैंने, ये है इसमें Raayi, और ये जो खड़े मसाले इसको मैं पीस लूँगी भून के। और ये है गुड़, तो गुड़ को मैं पतीले में डालूंगी और सिरका मैंने इसमें आधा कटोरी डाला है और गुड़ डाला है मैंने आधा किलो। तो गुड़ हम डालेंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो इसको हम उबाल लेंगे और जब ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा ना तब हम इसको इसके अंदर डालेंगे। तो हम इसको हिलाएंगे वरना ये नीचे लग जाएगा। और इसको बस हम पलटे की सहायता से कलछी से हिलाते जाएंगे। और अगर इसमें थोड़ी बहुत गिटक बच भी जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो बाद में अपने आप ही इसमें मतलब पिघल जाएगी। तो बस इसे उबालने के बाद हम इसे गैस से नीचे उतार देंगे और ये तब तक हम दूसरा काम करेंगे तो ये बिल्कुल ठंडा हो जाएगा। तो ये हमारा गुड़ तो जो है ये पूरे तरीके से उबल चुका है। और कढ़ाई में मस्टर्ड ऑयल डाला था, वो भी गर्म हो चुका है और मैंने गैस ऑफ कर दी है और थोड़ी देरी के लिए मैं इसे ठंडा करने के लिए रखूँगी। तो अगर हम गर्म में डालेंगे तो हमारा मसाला ना जल जाएगा। तो इसमें मैं ढेर सारा डाल रही हूँ अदरक लहसुन का पेस्ट, जो कि इसका मेन मसाला होता है। मसाले तो इसके सारे ही होते हैं। तो इसे मैं थोड़ा सा भून लूँगी और थोड़ा सा भूनने के बाद ना इसमें मैं फिर और मसाले डालूँगी। तो जो खड़े मसाले फ्रेंड्स मैंने आपको बताए थे उसे मैंने भून के ग्राइंड कर लिया था। तो अगर मैं आपके साथ सब कुछ शेयर करूंगी तो वीडियो तो बहुत लंबी हो जाएगी। और ये जो मैंने मसाले ग्राइंड किए थे ना ये सारे मैं इसमें डाल रही हूँ। तो बस इसको भी मिलाने के बाद मैं डालूँगी इसमें जो ये मैंने सिरका और गुड़ लिया था, ठंडा हो चुका था, तो ये भी मैं इसमें डाल रही हूँ। और तेल थोड़ा सा गर्म है, ये ऐसे लग रहा है कि ज़्यादा है पर ज़्यादा गर्म नहीं है ये। तो बस इसमें मैं ये भी डाल दूँगी। और उसके बाद जो है हम डालेंगे लाल मिर्च।
और ये है नमक। वैसे नमक को हमें बाद में डालना है, मैंने स्टार्टिंग में डाल दिया था, मगर नमक बिल्कुल बाद में एंड में डालना है। और ये डाला है मैंने इसमें हींग और ये डाला है मैंने राई। और फिर मैं इसे फिर मिलाऊँगी इसमें। तो क्या होता है कि इसको मिलाने के बाद मैं इसे बिल्कुल ठंडा होने दूँगी। और ये मैंने डाल दी है गाजर गोभी का अचार इसमें, गा, गाजर गोभी डाल दी है इसमें। और मैं फिर इसे अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी। नमक मैंने इसे थोड़ा सा डाला है, अभी मैं नमक बिल्कुल ना वो गलती से डल गया था। नमक बिल्कुल एंड में डालना जब हमारा जो अचार है बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, वरना इसमें पानी मिल जाता है। तो बस इसे मैं अच्छे तरीके से मिक्स करूँगी और मिक्स करते हुए थोड़ी सी मुश्किल होती है, थोड़ी ज़्यादा हो गई थी तो और इसके बाद मैं डालूँगी इसमें देगी मिर्च। तो इससे क्या होता है, कलर बहुत ही अच्छा आता है। हल्दी मैंने बिल्कुल थोड़ी सी डाली है, आधा चम्मच, बाकी जो कलर लाल मिर्च और देगी मिर्च का ही आया था। तो बाकी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसे आपका स्वादानुसार होती है चीज़ें। और ये अचार बनके हमारा रेडी हो चुका है। बस इसे मैं ठंडा होने दूंगी और फिर डालूंगी मैं इसे अपने जार में। तो कुछ मैंने साइड में परात में निकाल लिया और कुछ इसमें ही है। और ये हमारा हो चुका है ठंडा। और इस जार को बिल्कुल सूखा करना है और बिल्कुल सुखा लेना, उसके बाद इसे जार में डालना। देखने में बहुत ही यम्मी और टेस्टी लग रहा था, मतलब मुंह में पानी आ जाता है जब भी कोई ऐसी चीज़ें। तो ये सारा अचार हमारा रेडी हो चुका था और अब मैं इसे डाल रही हूँ जार में। पहले मैंने जार में डाल लिया था इसे, फिर मैंने दोबारा उल्टाया क्योंकि रिकॉर्डिंग नहीं हुई थी। तो बस इसे मैं जार में डाल रही हूँ और इसमें खुशबू भी बहुत अच्छी आती है क्योंकि जो हींग वगैरह और जो गरम मसाला वगैरह डलता है ना, उससे बहुत अच्छे तरीके से खुशबू आती है। तो बस आप लोग फ्रेंड्स बताइएगा कि आपको ये अचार कैसा लगा। आप लोग ज़रूर एक बारी बना के देखिएगा, ये बहुत ही अच्छे तरीके से बनता है और खाने में भी अच्छा होता है। और इसको हम दो तीन महीने के लिए रख भी सकते हैं, बस इसमें पानी नहीं मिलना चाहिए। अगर बाई चांस आपका पानी इसमें मिल जाता है तो उस पानी को बाहर निकाल दीजिए और उसे कढ़ाई में पूरा गर्म कर लीजिए। फिर दोबारा जब वो पूरा पानी सूख जाएगा और जो मसाला और तेल बच जाएगा उसे दोबारा उसमें उल्टा दीजिए, तो आपका अचार कभी भी सड़ेगा नहीं। तो बस इसे मैं जार में डाल रही हूँ। तो ये बहुत बड़ा जो मेरे पास जो कंटेनर था वो था, उसमें मैं डाल रही हूँ क्योंकि कांच वाले मैंने इसलिए नहीं डाला कि थोड़ा मुश्किल होता है बारी बारी इधर उधर करना। तो बस और जो थोड़ा बहुत बचा था उसे मैं दूसरे कंटेनर में डाल दिया था। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा कि ये अचार कैसे बना है और सर्दियों में आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा। मुश्किल कुछ भी नहीं होता, इसको बस थोड़े से मसाले इकट्ठे करने होते हैं और बनाने में इसे पाँच मिनट भी नहीं लगते हैं।
जल्दी जल्दी ये बन जाता है और इसे ना तो सुखाने मतलब धूप में ले जाने की ज़रूरत है, ये घर के अंदर ही पूरे तरीके से सेट हो जाता है। तो बस धीरे धीरे करके मैं डाली हूँ, तो थोड़ा डालने में भी थोड़ी प्रॉब्लम हो तो मैं इसे दूसरे हाथ की सहायता से इसके अंदर डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी सी भी और इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो प्लीज़ उसे लाइक, share और कमेंट कीजिए और जो नए लोग हैं वो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरी वीडियोज़ की सारी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। तो फिर मिलते हैं आपको एक अच्छी सी वीडियो के साथ। ओके।